Hello and welcome to Daily Affairs. तो Countries of the World series में आज हम लोग बात करेंगे और एक अफ्रीकी देश के बारे में जिसका नाम है Uganda. अगर हम Uganda की ऑफिशियल नेम की बात करें तो इसका ऑफिशियल नेम है द रिपब्लिक Of Uganda और ये एक लैंड लॉक कंट्री है। ये अपनी बॉर्डर शेयर करता है बहुत सा, सारी देशों के साथ, जैसे कि Congo, Democratic Republic of Congo, South Sudan, Kenya, Tanzania, ये सब के साथ ये अपनी बॉर्डर शेयर करता है। और यहाँ पे एक बहुत ही फेमस लेक है जिसका नाम है लेक विक्टोरिया, जिसका जो मेजोरिटी पार्ट है वो लोकेटेड है कहाँ पे, Uganda में। यहाँ पे और भी बहुत सारे लेक है जैसे कि lake Kyoga, lake Albert, lake George, तो ये सब भी लेक यहाँ पे लोकेटेड है। लेकिन लेक विक्टोरिया यहाँ का एक बहुत ही फेमस लेक है जो कि बहुत ही लार्ज अमाउंट में इन लोगों के पॉपुलेशन को पानी प्रोवाइड करता है। अगर हम इसकी कैपिटल की बात करें तो इसकी कैपिटल है कंपाला। यहाँ आप देख पा रहे हैं ये है इसकी कैपिटल कंपाला। और इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट शहर है जैसे कि कोबोगो, तो ये सब भी इसकी इम्पोर्टेंट यहाँ पे सिटीज़ हैं। अगर हम इसकी ऑफिशियल लैंग्वेज की बात करें तो यहाँ पे दो लैंग्वेज मेजोरिटी में बोली जाती है और यहाँ ऑफिशियल एडमिनिस्ट्रेशन में यूज़ होता है। एक का नाम है इंग्लिश, एक है इंग्लिश और दूसरा है स्वाहिली। तो ये दो लैंग्वेज यहाँ पे यूज़ की जाती है। अगर हम इसकी पॉपुलेशन की बात करें, यहाँ पॉपुलेशन है लगभग पाँच करोड़ और इसकी पॉपुलेशन डेंसिटी थोड़ी ज़्यादा है, लगभग एक सौ सत्तावन पीपल आपको हर एक स्क्वायर किलोमीटर में मिल जाएंगे। और ये थर्टी फिफ्थ पॉपुलस कंट्री है वर्ल्ड की और एट सबसे पॉपुलस कंट्री है Africa की। अगर हम इसकी टोटल एरिया की बात करें तो इसकी टोटल एरिया लगभग अढ़ाई लाख स्क्वायर किलोमीटर है, जो कि सेवेंटी नाइन्थ वर्ल्ड की सबसे बड़ी कंट्री है। तो अगर हम इसकी करेंसी को देखें तो यहाँ की करेंसी है Ugandan शिलिंग और ये करेंसी बहुत ही पुअर है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो करेंसी है, अगर आपके पास एक इंडियन रुपीज़ है तो आपके पास लगभग 48 Ugandan शिलिंग है और आपके पास अगर एक यूनाइटेड स्टेट डॉलर है तो आप बहुत ही बड़े व्यक्ति हैं Ugandan, Ugandan स्टेट में, क्योंकि ये इक्वल है लगभग साढ़े तीन हज़ार Ugandan शिलिंग के बराबर। तो आप समझ सकते हैं इनकी करेंसी कितनी गिरी हुई। और अगर हम इसकी रिलीजियस डेमोग्राफिक्स की बात करें तो यहाँ मेजोरिटी में रहता है रोमन कैथोलिक जो कि 39% है, फिर एंग्लिकन, मुस्लिम, ये सब भी यहाँ पे थोड़े थोड़े पॉपुलेशन में रहता है। मुस्लिम की जो पॉपुलेशन है वो लगभग 13% के आसपास है। और इस देश में बहुत सारे एथनिक ग्रुप पाए जाते हैं और मेजोरिटी में जो है वो है लुगबारा, बेनयोरो, बोतोरो, लैंगी, ये सब यहाँ, इतिसो, ये सब यहाँ पे क्या है इसके एथनिक ग्रुप्स हैं। अगर हम इसकी इकोनॉमी को देखें तो मैंने बताया कि इसकी करेंसी गिरी हुई है, तो जिस कंट्री की करेंसी गिरी हुई होगी उसकी इकोनॉमी तो अवश्य गिरी हुई होगी। तो इसकी जो टोटल इकोनॉमी है वो बस 102 बिलियन समझ सकते हैं कितनी इसकी कम इकोनॉमी है, बस 102 बिलियन। जो जेफ बेजोस हैं उसकी जो नेटवर्थ है वो इससे ज़्यादा है। अगर हम इसकी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की बात करें तो ये बहुत ही कम है, वन फिफ्टी नाइन्थ इसकी रैंक है ह्यूमन डेवलपमेंट। और इस देश में एक बहुत ही फेमस माउंटेन है जिसका नाम है रुवेंजोरी माउंटेन। और इसकी जो टोटल हाइट है वो है 5109 मीटर। तो ये सबसे ऊंची चोटी है Uganda में और ये बहुत ही सुंदर चोटी है। और यहाँ पे हर साल बहुत ही लार्ज स्केल में इस माउंटेन को देखने आते हैं टूरिस्ट अलग-अलग देशों से। अब हम लोग बात करेंगे इसकी History के बारे में। इसकी History शुरू होती है 1500 एडी से। इसमें क्या होता है, एक डायनेस्टी होती है जिसका नाम होता है बीतो डायनेस्टी और इसके अंडर आते हैं बुगांडा, बुनियरो, अंकोल किंगडम इसके अंडर आते हैं। और ये क्या होता है, फाउंड किया जाता है किनके द्वारा, नेतिलिक स्पीकिंग। मैं यहाँ लिख देता हूँ, आप देख लीजिए, N I T A L T I C. तो इनके द्वारा जो ये भाषा बोलते हैं, इनके द्वारा ये किंगडम बसाया जाता है। कहाँ पे, यहाँ पे आप देख पा रही है रेड कलर का यहाँ पे है, यहाँ पे ये किंगडम इनका बसाया जाता है। और ये किंगडम कौन सा, ये है बुगांडा। और जहाँ ये जो नेतालिक स्पीकिंग लोग आते हैं वो कहाँ से आते हैं, वो आते हैं सूडान से। और धीरे धीरे फिर क्या होता है, जो बुगांडा के किंग है वो अपने किंगडम को एक्सपेंड करना चाहते हैं। तो वो क्या करते हैं कि ये जो बुनियरो है, फिर लैंगो है, ये सबको कब्जाना चाहते हैं और वो धीरे धीरे ये बुनियरो को पूरी तरह से कब्जा लेते हैं। फिर बुनियरो को कब्जाने के बाद ये लैंगो, फिर ये धीरे धीरे पूरे Uganda की जो अभी जो पूरा कंट्री है उसको अपने अंडर में कर लेता है ये बुगांडा किंगडम। लेकिन इसके बाद लगभग डेढ़ सौ साल बाद यहाँ पे आते हैं ब्रिटिश। यहाँ पे अठारह सौ बासठ में सबसे पहले एंट्री होती है ब्रिटिश की और उनका नाम है जॉन हेनिंग, जो कि सब जो पहले व्यक्ति होते हैं ब्रिटिश एक्सप्लोरर जो कि यहाँ पे विजिट करते हैं Uganda country. फिर इसके बाद धीरे धीरे जो मिशनरीज होते हैं, फिर जो फादर होते हैं चर्च के, वो यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे बहुत सारे चर्च इस्टेब्लिश करते हैं और यहाँ के जो लोग हैं इन्हें क्रिश्चियन क्रिश्चियन बनाते हैं। जो एथनिक ग्रुप थे वहाँ के बहुत लोग लोग होते हैं वो बन जाते हैं क्रिश्चियन, क्योंकि यहाँ जो फादर होते हैं वो बोलते हैं अगर आप क्रिश्चियन बनेंगे तो आपको ब्रिटिश की ओर से बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा और भी बहुत सारे गिफ्ट मिलेंगे। तो इसीलिए यहाँ के जो लोग थे वो क्रिश्चियन में कन्वर्ट होना शुरू हो जाते हैं। और फिर धीरे धीरे करके क्या होता है, ब्रिटिश पूरे Uganda को अपने अंडर में कर लेता है और ये 1894 में ब्रिटिश प्रोटेक्टरेट बन जाता है। मतलब यहाँ लगभग ब्रिटिश का ही कंट्रोल होता है, वहाँ के रिसोर्सेज का यूज़ करता है ब्रिटिश। फिर बहुत सारे स्लेव लेबर को अपने देश में ले जाता है दूसरे कंट्री जैसे ब्राज़ील, अमेरिका में काम कराने के लिए। यहाँ से जो ब्रिटिश के जो ऑफिशियल है वहाँ से ले जाते थे स्लेब सबको। इसके बाद 1902 में जो ईस्टर्न प्रोविंस है Uganda का, आप यहाँ देख पा रही है Uganda, ये पूरा था पहले Uganda, ठीक है, लेकिन अब जो ये आप देख पा रही है ईस्टर्न प्रोविंस है, ये पूरा एरिया, फिर ये एरिया, ये पूरा दे दिया जाता है किसको, केनिया को। और भी एरिया जैसे कि यहाँ देखिए, ये है देखिए सूडान, फिर यहाँ डीआरसी, तो ये सबको भी क्या किया जाता है कि दे दिया जाता है Uganda के जगह को, क्योंकि ये बहुत बड़ा स्टेट होता है। इसको ब्रिटिश क्या करता है, छोटे छोटे टुकड़ों में बांट देता है और डिस्ट्रीब्यूट कर देता है अलग कंट्रीज़ में, जैसे कि इसे कंट्रोल करना बहुत ही आसान हो जाए। इसके बाद 1904 में यहाँ पे कॉटन कल्टीवेशन शुरू होता है और ये कॉटन कल्टीवेशन शुरू होने के बाद ही क्या होता है कि यहाँ कॉटन का एक्सपोर्ट शुरू होता है। ब्रिटिश लोग, ब्रिटिश में आप लोगों को पता होगा कि बहुत सारे कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ थी, वो क्या करते हैं कि यहाँ से अपना कॉटन कॉटन एक्सपोर्ट कराते हैं और अपने देश में जाके इन्हें बहुत ही हाई प्राइस में बेचते हैं। और हालांकि एक ब्रिटिश प्रोटेक्टेड था तो यहाँ के जो किसान थे उन्हें बहुत ही सस्ते रेट में ब्रिटिश को देना पड़ता था ये कॉटन, और इसमें इसको बहुत ही अच्छे दाम में जाके मिल में कपड़ा बना के ये बहुत ही हाई प्राइस में जाके बेचते थे कहाँ पे, यूरोपियन मार्केट में। लेकिन 1962 में Uganda एक इंडिपेंडेंट कंट्री बन जाता है और ये Milton obote इनके नए प्रेसिडेंट बन जाते हैं। और यहाँ आप देख पा रही है बुगांडा, ये एक इंडिपेंडेंट ऑटोनॉमस टेरिटरी बन जाता है, इंडिपेंडेंट टेरिटरी या फिर ऑटोनॉमस टेरिटरी। जैसे कि आपको पता होगा कि तिब्बत एक ऑटोनॉमस रीजन है किसका, चाइना का, वैसे ही ये बुगांडा बन जाता है ऑटोनॉमस रीजन किसका, Uganda का। तो ये Uganda इसको कंट्रोल करता है, लेकिन जो थोड़ा थोड़ा जो किंग होता है यहाँ पे, इसको थोड़ा सा पावर होता है जो कि वो इंजॉय करता है। फिर 1963 में Uganda हो जाता है रिपब्लिक, और जो बुगांडा के जो किंग होते हैं जिनका नाम होता है मैतीसा, वो बन जाते हैं इनके प्रेसिडेंट। जो रिपब्लिक होगा तो वहाँ पे एक प्रेसिडेंट ज़रूर होगा, तो इसीलिए जो बुगांडा के किंग है मेतीसा, वो बन जाते हैं यहाँ के प्रेसिडेंट। तो यहाँ देखिए ये है, यह देखिए ये किंग है मेतीसा, जो कि बन जाते हैं यहाँ के प्रेसिडेंट। लेकिन कुछ साल बाद ही ये जो बुगांडा मैंने आपको दिखाया था पिछले मैप में, ये जो बुगांडा होता है ये एक ऑटोनॉमस रीजन होता है। तो यहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर होते हैं Milton obote, वो क्या करते हैं, ये बुगांडा का ऑटोनॉमी को ख़त्म कर देते हैं और, और ये एक अपना एक रीजन बना लेते हैं। जैसे स्टेट होता है ना, वैसे ही ये लोग अपना एक स्टेट बना लेते हैं किसको, बुगांडा को। फिर 1971 में यहाँ के जो आर्मी चीफ होते हैं, जिसका नाम होता है idi amin, यहाँ आप देख पा रहे हैं इसका फ़ोटो, यह है idi amin. ये बहुत ही लंबे चौड़े होते हैं और इनका हाथ का साइज़ बहुत ही बड़ा होता है। आप इनका जब हाथ देखिएगा तो आप, आपको लगेगा इतना बड़ा हाथ किसी का नहीं है। तो ये बहुत ही लंबे चौड़े व्यक्ति थे और ये आर्मी कमांडर थे Uganda के। तो इन्होंने क्या कर दिया, इन्होंने कू कर दिया Ugandan country में। जैसे कि आपको अभी पता होगा कि म्यांमार में भी जैसे कू हुआ है, वैसे ही इन्होंने कू कर दिया था कहाँ पे, Uganda में। और इन्होंने एक बहुत ही अजीबोगरीब स्टेटमेंट दी। इन्होंने कहा कि जो भी एशियन इस कंट्री में है वो इसे छोड़ के चल जाए। तो एशियन में बहुत कोई आते हैं, चाइनीज़, जापानीज़, इंडियन भी इसमें आते हैं, फिर इंडोनेशियंस, मतलब जो चाइनीज़ और इंडियन होते हैं मेनली उन्हीं को यहाँ से भगा भगाने की कोशिश की गई। लेकिन इससे क्या हुआ कि यहाँ की जो इकोनॉमी है बहुत बुरी तरीके से इम्पैक्ट हुई, क्योंकि जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट जो होता था इंडिया से बहुत ही ज़्यादा होता था। इसके वजह से क्या हुआ कि जो Uganda की इकोनॉमी है बहुत ही बुरी तरीके से हिट हुई और यहाँ के लोग बहुत गरीबी की तरफ ढकेल दिए गए। और बहुत सारे बिजनेसमैन जो कि इंडिया में थे, गुजराती थे, वो लोग भी यहाँ यहाँ से इन्हें भगा दिया गया। तो इसके वजह से क्या हुआ कि इनकी इकोनॉमी डाउन हो गई। लेकिन जो इकोनॉमी जो डाउन हुई इसका तो ये एक रीज़न था ही, लेकिन और एक रीज़न था जिसके कारण इनकी इकोनॉमी बहुत डाउन हुई, वो थी तंजानिया के साथ इनका बॉर्डर क्लैश। तो आप यहाँ देख पा रहे इस ये मैप, इस मैप में देखिए, यहाँ पे आप देख पा रहे ये है तंजानिया, यह तंजानिया और ये है पूरा Uganda. तो यहाँ के जो क्या बोलेंगे, जो कू कू किए थे जिनका नाम था idi amin, उन्होंने क्या किया, यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा आर्मी डिप्लॉयमेंट कर दी। तो यहाँ जब इन्होंने आर्मी डिप्लॉयमेंट किया तो ये जो छोटा सा एरिया है तंजानिया का, इसे इन्होंने अपने कब्जे में कर लिया। लेकिन जब इन्होंने कब्जा कर रहा था तो ये बहुत ही ज़्यादा क्लैश हुआ किसके साथ, तंजानिया के साथ। इसके वजह से क्या हुआ, इनकी इकोनॉमी बहुत ज़्यादा डाउन हो गई। तो आपको पता है अगर कभी वॉर होगी तो उस स्टेट का या फिर उस कंट्री का बहुत ही ज़्यादा लॉस होगा और इकोनॉमी बहुत ही गिरेगी। तो इसीलिए ये दो रीज़न था, इनकी इकोनॉमी बहुत ही हेवी तरीके से यहाँ पे डाउनफॉल हुई। और इसके बाद जो idi amin थे यहाँ के प्रेसिडेंट, वो अपने आप को घोषित कर देते हैं कि ये जब तक जिएंगे तब तक यही प्रेसिडेंट इस देश के बने रहे। लेकिन इनकी ये जो ख्वाहिश थी वो ख्वाहिश ही रह गई, क्योंकि इसके बाद 1979 में तंजानिया इन्वेड करता है Uganda को और इनके जो चीफ होते हैं कमांडर idi amin, उन्हें भागना पड़ता है यहाँ से कंट्री छोड़ के। और इसके बाद जो तंजानिया जो प्रेसिडेंट है वो इलेक्ट करते हैं उनके एक प्रेसिडेंट जिसका नाम होता है यूसुफ लुल और यहाँ के ये नए प्रेसिडेंट बन जाते हैं। लेकिन ये कुछ ही दिन तक इनके प्रेसिडेंट बनते हैं और इसके बाद गॉडफ्रे बिनासा ये इनके बन जाते हैं नए प्रेसिडेंट। लेकिन 1980 में यहाँ पे फिर इलेक्शन होता है और इस इलेक्शन में Milton obote यहाँ प्रेसिडेंट फिर से बन जाते हैं, जो कि पहले प्रेसिडेंट थे Uganda के, ये फिर से बन जाते हैं यहाँ के प्रेसिडेंट इलेक्शन। लेकिन इनके प्रेसिडेंट बनने के बाद कम से कम दो महीने बाद यहाँ एक Civil war होता है, जिसको हम लोग जानते हैं Uganda Bush war के नाम से भी जानते हैं। ये Civil war होता है Ugandan गवर्नमेंट के बीच में और उनके एक आर्म फोर्स है जिसका नाम होता है नेशनल रेजिस्टेंस आर्मी एनआरए, इनके बीच में लड़ाई होता है। और ये लड़ाई कम से कम छः साल तक चलता है, 1980 से लेके 1986 तक ये लड़ाई चलता है। और अंत में जाके यहाँ के जो नेशनल रेजिस्टेंस आर्मी है वो ये जीत जाते हैं ये लड़ाई और वो लोग एक नए प्रेसिडेंट इलेक्ट करते हैं जिनका नाम होता है Yusweri मुसेवेनी और ये अभी तक बने हुए हैं इस देश के प्रेसिडेंट। इसके बाद 2000 2000 में एक बहुत ही अनोखी घटना होती है, एक बहुत ही पॉलिटिकल क्या बोलेंगे आपको, एक ड्रामा जैसा होता है। यहाँ पे क्या होता है कि लोग वोट करते हैं मल्टी पार्टी सिस्टम को रिजेक्ट करने के लिए, एक्सेप्ट करने के लिए नहीं, रिजेक्ट करने के लिए। और आप यहाँ देख पा रहे हैं वोटिंग 92 परसेंट फॉर में वोट हुआ है, मतलब यहाँ के लोग चाहते हैं कि यहाँ मल्टी पार्टी सिस्टम ना आए। और यहाँ अगेंस्ट में देखिए लगभग आठ परसेंट वोट आया है और यहाँ जो टोटल वोटिंग थे वो 40 परसेंट लगभग लोगों ने यहाँ पे वोट किया। और इसके बाद यहाँ पे एक रेबल ग्रुप था जिसका नाम था लॉर्ड रेजिस्टेंस आर्मी LRA। तो जो ये लॉर्ड रेजिस्टेंस आर्मी था ये बहुत ही क्रूर था। ये क्या करता था कि अगर वो लोगों को जब मन करता था, यहाँ के जो चीफ होते थे बुलाता था किसी को, बहुत ही लार्ज स्केल में लोगों को यहाँ पे मारता था। तो यहाँ पे एक एक्सीडेंट हुआ था एक कैंप में जो कि नॉर्थ में इसका लोकेटेड था। तो आप यहाँ देख पा रही है, देखिए यह एल आर ए और यहाँ पे इसका नॉर्थ है कितीगुम। तो यहाँ पे इनका कैंप था, यहाँ पे लगभग 200 लोगों को इन्होंने जिंदा काट दिया। तो आप समझ सकते हैं कितना ब्रूटल था। तो ये एल आर ए, तो ये बहुत ही एक डेंजरस ग्रुप था जो कि Uganda में अभी भी है। फिर 2005 में यहाँ पे मल्टी पार्टी सिस्टम को फिर से रिटर्न किया जाता है, क्योंकि यहाँ क्या होता है जो प्रेसिडेंट होते हैं उनके पास बहुत ही ज़्यादा पावर होता है और यहाँ पे बहुत सारे अमेंडमेंट भी किए जाते हैं किसमें, इनके कॉन्स्टिट्यूशन में, और जो प्रेसिडेंट होते हैं इनके पावर को थोड़ा घटाया जाता है। तो जब मल्टी पार्टी पॉलिटिक्स यहाँ पे फिर आता है तो यहाँ बहुत सारे पार्टी जैसे कि एक्टिविस्ट पार्टी, अलायंस, फिर सी conservative party, national peasant party, तो ये सब बहुत ही पार्टी सब क्या करते हैं, इलेक्शन लड़ते हैं यहाँ पे। इसके बाद 2010 में एक बार फिर यहाँ पे एक बहुत ही बुरी घटना होती है और यहाँ पे एक आतंकी हमला होता है अल शबाब के द्वारा। अल शबाब का नाम आपने पहले भी सुना होगा, क्योंकि मैंने जो इसके पहले वीडियो बनाया था तंजानिया के ऊपर, उसमें मैंने अल शबाब को बहुत ही अच्छी तरीके से कवर किया, तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं इस चैनल में। तो 2010 में क्या हुआ था कि एक बॉम्ब, एक नहीं दो बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था। एक हुआ था एक रेस्टोरेंट में और दूसरा हुआ था एक रग्बी क्लब में। तो ये जो रेस्टोरेंट में जब ये अटैक हुआ था तो यहाँ के लोग क्या कर रहे थे, उस टाइम फीफा वर्ल्ड कप चल रहा था 2010 में फीफा वर्ल्ड कप चल रहा था, उसका फाइनल मैच चल रहा था स्पेन और नीदरलैंड के बीच में। तो इसी वक्त क्या हुआ था, यहाँ पे एक बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था। तो यहाँ आप देख पा रहे ये फ़ोटो देखिए, इस बॉम्ब ब्लास्ट में ये लोग फीफा वर्ल्ड कप देख रहे थे और यहाँ अचानक एक बॉम्ब ब्लास्ट हो जाता है। और दूसरा बॉम्ब ब्लास्ट जैसे कि मैंने बताया रग्बी क्लब में होता है। तो यहाँ आप देखिए दो लोकेशन है, यह रग्बी क्लब का और ये एक इथोपियन विलेज रेस्टोरेंट में। तो इस दो जगह में ये अल शबाब के जो आतंकी है ये हमला करते हैं। और इसके बाद 2016 में फिर इलेक्शन होता है और यूसुफ मुसेवेनी, यूरी मुसेवेनी फिर इलेक्ट हो जाते हैं यहाँ के प्रेसिडेंट, और ये कम से कम 40 साल हो गया ये यहाँ पे प्रेसिडेंट बने हुए हैं। तो बहुत लोग कहते हैं कि ये यहाँ घपला करते हैं इलेक्शन में, लेकिन अंत में ये जीत जाते हैं, तो यही प्रेसिडेंट यहाँ के बन जाते हैं। और अगर हम इंडिया और Uganda के रिलेशन की बात करें तो इसकी हमारी रिलेशन बहुत ही नॉर्मल है बाकी अफ्रीकी देशों की जैसे। तो आप ये था पूरा Uganda के बारे में। Thank you. Channel को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। और अगर आप इस, अगर आपको इस पूरे लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके एक Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे आपको इस पूरे Uganda की पीडीएफ को पीडीएफ मिल जाएगी। Thank you.